गुड इवनिंग, शुभ संध्या, राधे राधे, जय श्री कृष्णा दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform UP Sangam by MD classes पर। बहुत बहुत स्वागत है सभी का, सभी को ढेर सारा प्यार, बहुत सारा आशीर्वाद दोस्तों। आलोक बाबू, मृत्युंजय, आरती, बहुत बहुत स्वागत है। एक बार जोरदार तरीके से दोस्तों सेशन को लाइक करेंगे और दोस्तों के बीच शेयर करके आ जाएंगे। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं हिस्ट्री का मॉक टेस्ट टू दोस्तों। जी हाँ, हिस्ट्री का मॉक टेस्ट वन परसों हो चुका है, जिसमें हमने आपको एंशिएंट हिस्ट्री का पूरा सफाया कर दिया था, जितने भी क्वेश्चन UPSSSC PET के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आज बारी है हिस्ट्री के मेडाइवल हिस्ट्री वाले पार्ट की। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा कि ये सेशन आपके लिए महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि इस सेशन में जो भी क्वेश्चन कराएंगे वो UPSSSC के किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे वीडियो का हुआ, लेखपाल का हुआ, जूनियर असिस्टेंट का हुआ, गन्ना पर्यवेक्षक का हुआ। जी हाँ दोस्तों, तो अलग अलग एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस के पूरे सोल्यूशन के लिए बेहतरीन तरीके से तैयार रहिए। और याद रखिएगा कि UPSSSC किसी भी प्रकार का एग्जाम कराए, कोई भी एग्जाम हो दोस्तों, वो क्वेश्चन को रिपीट जरूर करता है। इसलिए हमेशा से याद रखिएगा कि अगर आपको UPSSSC द्वारा निकाली गई वैकेंसी में सफलता पानी है तो हर हाल में यह कोशिश करनी है क्या कि भाई आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ कर जाएं। ठीक है भैया, सच का सामना। जी हाँ, आपने कमेंट क्या किया था भैया, सच का सामना महोदय, आपने कहा था कि सर आपको, आपने ऐसे कहा था, ऐसे भी नहीं कहा था, तो ये भाई साहब आपने कहा था कि आपको, है ना, आपको राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में अंतर नहीं पता। आपको लगता है कि हमको राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में अंतर नहीं पता? आपको लगता है ऐसा कि मतलब किसी अध्यापक को, कोई अध्यापक पढ़ा रहा होगा और उसको राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में अंतर नहीं पता होगा? अंतर खूब पता है, है ना। और जो हमने बताया था, जो क्वेश्चन पूछा गया था UPSSSC के द्वारा कि उत्तर प्रदेश की सीमाएं कितने राज्यों से लगती हैं, तो उसका आंसर आठ भी हो सकता है, नौ भी हो सकता है, उसमें क्या दिक्कत है, है ना, उसमें क्या ही दिक्कत है। पहले भी ऐसे हुए हैं, बहुतों बार हुआ है, तो अब की भी हुआ। अब आयोग का मन हुआ आठ मानने का तो आठ मान लिया, अगली बार क्या हुआ, अगली बार नौ भी मान लेगा, है ना भैया। चलो क्या ही दिक्कत है। वैसे अठहत्तर आपके बन रहे हैं तो बिल्कुल चांस है पचहत्तर प्लस जो भी लोग हैं, ठीक है, हमारा जो अनुमान है कि पचहत्तर प्लस जो भी लोग हैं लेखपाल के लिए वो सब जो है, है ना, बिल्कुल बुलाए जाएंगे, ये मेरा अनुमान है, अगर बहुत उच्च स्तरीय की धांधली नहीं हुई होगी तो। ठीक है भैया, चलिए कोई बात नहीं मित्र। आइए भैया देखते हैं, चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन की ओर। और पूछा गया क्वेश्चन है भाई, ठीक है, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। और अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको बता सकता हूं कि ये क्वेश्चन विधान भवन रक्षक दो हज़ार अठारह में पूछा गया था। तो मोहम्मद गौरी किस वर्ष पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था, ये बताना। देखो एक बात और बताएं, कि गड़बड़ कहाँ होती है। ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन आपको पता नहीं है, सबको पता होता है। गड़बड़ दरअसल में यहां होती है कि कई लोग क्या करते हैं, इस बात का ध्यान नहीं देते कि ये पृथ्वीराज कौन है। ये पृथ्वीराज तृतीय है, ठीक है भैया। तो या तो आप इसे कहेंगे पृथ्वीराज चौहान, ठीक है भैया, हाँ, या तो आप कहेंगे पृथ्वीराज चौहान, या तो कहेंगे पृथ्वीराज तृतीय। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। तो ग्यारह सौ है ना, ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है भाई। आप जानते हैं दोस्तों तराइन का जो युद्ध है, तराइन के कितने युद्ध हुए दोस्तों? तो तराइन के जो युद्ध है वो दो हुए। इसमें से जो पहला युद्ध हुआ था, है ना, जो पहला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, इसमें गौरी हारा था, ठीक है भैया, गौरी हारा था दोस्तों। और जो दूसरा वाला हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, उसमें क्या हुआ था, गौरी जीता था, ठीक है भैया, गौरी जीता था। अब यहां पर जो जरूरी बातें हैं वो क्या है, एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ इस तरीके से पूछ लेता है कि आप आंसर देने में, है ना, घबराते हैं। कैसे क्वेश्चन पूछता है? क्वेश्चन ऐसे आता है कि दिल्ली पहली बार, दिल्ली पहली बार, दिल्ली दोस्तों, जी हाँ, दिल्ली पहली बार, दिल्ली पहली बार तुर्कों के नियंत्रण में कब आई? तुर्कों के नियंत्रण में कब आई? जी हाँ दोस्तों, तो याद रखेंगे ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि दिल्ली पहली बार तुर्कों के नियंत्रण में कब आई। तो याद रखेंगे कि जब ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप ये जानते होंगे कि मोहम्मद गौरी क्या था, मोहम्मद गौरी तुर्की था, ठीक है भैया। मोहम्मद गौरी क्या था? मोहम्मद गौरी दोस्तों तुर्की था। तो इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा कि दिल्ली पर तुर्कों का नियंत्रण ग्यारह सौ बानवे में हुआ, जब गौरी ने ग्यारह सौ बानवे में तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया। अब अगली बात क्या है? अगली बात इंपॉर्टेंट ये है कि तराइन कहां पड़ता है? तराइन पड़ता है हरियाणा में। और आपके लिए जरूरी हो जाता है जानना कि हरियाणा का मैदान, बिल्कुल हरियाणा में कौन-कौन से मैदान है दोस्तों। तो जो महाभारत का कुरुक्षेत्र लड़ा गया था, कुरुक्षेत्र में महाभारत का जो युद्ध लड़ा गया था वो भी हरियाणा में पड़ता है। इसके बाद तराइन तो हरियाणा में पड़ता ही पड़ता है। इसके बाद आप देखेंगे तो करनाल भी हरियाणा में पड़ता है। और क्या यहां पर पड़ता है भैया? पानीपत भी हरियाणा में पड़ता है। तो याद रखेंगे ये चार के चारों युद्ध स्थलियां कहां पर हैं दोस्तों? ये चार के चारों युद्ध स्थलियां हरियाणा में स्थित है। और ऐसा इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध स्थल हरियाणा में नहीं है। और ये क्वेश्चन एकदम ऐसे ही आता है कि कौन सा युद्ध स्थल हरियाणा में नहीं है। तो महाभारत काल में ये युद्ध हुआ था दोस्तों। जी हाँ, तराइन का युद्ध दो बताई दिया है कि एक ग्यारह सौ इक्यानवे और दूसरा ग्यारह सौ बानवे। करनाल वाला आपको याद होगा सत्रह सौ उनतालीस दोस्तों। और पानीपत के तीन युद्ध हैं जिसमें से पहला पंद्रह सौ छब्बीस, दूसरा पंद्रह सौ छप्पन और तीसरा सत्रह सौ इकसठ। ठीक है भैया, चलिए अब दोस्तों इसमें से एक बात और आपको बता देंगे कि भैया ये करनाल जो है यहां पर राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान भी स्थित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान भी यहां पर स्थित है, इसको भी आपको याद रखना है, बखूबी याद रखना है।
इसके बाद अगली बात क्या है कि पानीपत में क्या है दोस्तों? पानीपत में ऑयल रिफाइनरी भी स्थित है। क्या स्थित है? ऑयल रिफाइनरी भी स्थित है। क्या स्थित है? ऑयल रिफाइनरी भी स्थित है। और आपको इसी प्रकार से याद रखना है। और हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है भैया? तो मनोहर लाल खट्टर। कौन है दोस्तों? मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, इनको भी याद रखें। हरियाणा एक प्रदेश के रूप में कब अस्तित्व में आया था? तो उन्नीस में राज्य बना ये। ठीक है दोस्तों, पंजाब से अलग होकर। ठीक है, एकदम शानदार तरीके से याद रखेंगे। और हरियाणा एक और चीज के लिए प्रसिद्ध है, हरियाणा में लगता है दुनिया का सबसे बड़ा हस्तशिल्प मेला। कहां दोस्तों? हरियाणा के फरीदाबाद में। याद रखेंगे, हरियाणा के फरीदाबाद में, हरियाणा के फरीदाबाद में लगता है दुनिया का सबसे बड़ा हस्तशिल्प मेला दोस्तों। जी हाँ, तो उसको भी याद रखेंगे फरीदाबाद में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, उसके पहले बता दें कि फरीदाबाद में सूरज कुंड नाम की झील है, वहीं पर यह मेला लगता है। कौन सा? सूरज कुंड नाम की झील। समझ गए दोस्तों? तो जानकारी एकदम दमदार है, एकदम दमदार दोस्तों। और अब की बिल्कुल वीके का जीके पढ़ डालो, पेपरवा खोपड़िया में छेद करने की गारंटी। ये रहा अगला क्वेश्चन, बताओ ताल ठोक कर, बताओ भैया आंसर ताल ठोक कर। नालंदा प्राचीन शिक्षण एवं मठ का एक केंद्र। अब देखो नालंदा से कौन सा क्वेश्चन लोगों का गलत होता है। जैसे एक क्वेश्चन अगर आपसे कहा जाए कि सबसे पुराना, जी हाँ दोस्तों, अगर आपसे पूछ लिया कि सबसे पुराना विश्वविद्यालय बताओ, तो याद रहे कि सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछेगा तो आपका जवाब क्या होगा? नालंदा होगा। लेकिन अगर यहीं पर क्वेश्चन पूछ ले कि यूपी का सबसे पुराना विश्वविद्यालय बताओ, तब आपका आंसर क्या हो जाता है पता है? तब आपका आंसर होना चाहिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय। कौन सा दोस्तों? इलाहाबाद विश्वविद्यालय। तो इस बात का जरा विशेष ध्यान दीजिएगा कि अगर आपसे सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछ ले दोस्तों, तो आपका जवाब होता है क्या भैया? नालंदा। लेकिन यूपी का सबसे पुराना विश्वविद्यालय बहुत बार पूछा गया इलाहाबाद। और जब क्वेश्चन ये आता है ना यूपी का सबसे पुराना विश्वविद्यालय, तो कई लोग क्या आंसर लगा के आते हैं पता है? कई लोग इसका आंसर लगा कर आते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। क्यों? क्योंकि Aligarh Muslim university Aligarh Mohammedan Anglo Oriental college के रूप में 1875 में स्टैब्लिश मतलब स्थापित हुई थी और 1920 में इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया था? एएमयू रख दिया गया था। जबकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की बात करें तो इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में हुई। कब हुई? अठारह सौ सत्तासी में हुई। तो इसी वजह से कई लोग एएमयू आंसर लगा देते हैं, जो कि सरासर हो जाता है गलत। क्यों भैया? क्योंकि तब ये Aligarh Mohammedan Anglo Oriental college था, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय तो 1920 में अस्तित्व में आया। समझ गए दोस्तों? तो इस बात का विशेष ध्यान देना है। अब जरा ध्यान दो भैया कि ये जो नालंदा है इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और पूछा जाता है क्या, कि अगर आपसे पूछ ले कि सबसे पुराना क्या भैया, सबसे प्राचीन बौद्ध मठ, अगर आपसे कहता है कि सबसे प्राचीन बौद्ध मठ बताओ, तब भी आपका आंसर क्या होता है दोस्तों? तब भी आपका आंसर यही होता है नालंदा। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था दोस्तों? तो कई लोग क्या करते हैं, गलती पता है पता है यहां पर गलती ये करते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक याद करते हैं, क्या पता है, कुमार गुप्त याद कर लेते हैं, लेकिन पेपर में क्या करता है, कुमार गुप्त प्रथम, कुमार गुप्त द्वितीय, कुमार गुप्त तृतीय, ऐसे ऑप्शन में दे देता है। अब क्या करें भैया? हाँ भैया मुकेश बाबू गला बैठा है लेकिन जान लड़ा देंगे, अब की आपको सफलता दिलानी है चाहे जैसे। तो कुमार गुप्त प्रथम, ठीक है भैया, ये याद रखेंगे। अब देखो एक क्वेश्चन और आ जाता है यहां से, क्या पूछा जाता है भैया? पूछा जाता है कि गुप्तकालीन, गुप्तकालीन शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र, गुप्तकालीन शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र क्या पूछा जाता है? तो भैया गुप्तकालीन शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र पूछ लेते हैं, तब भी आपका आंसर क्या होता है? नालंदा ही होता है। और इस मठ को, केंद्र को नष्ट किसने किया था? तो 1200 ईस्वी के आसपास इसको नष्ट करने वाला मुस्लिम सेनानी कौन था दोस्तों? तो इसको नष्ट करने वाला जो था उसका नाम क्या था? उसका नाम था बख्तियार खिलजी। क्या नाम था इसका? इसका नाम था दोस्तों बख्तियार खिलजी। अब जरा पूरी बात समझ लो इस टोपा के बारे में, इस टोपा के बारे में पूरी बात समझ लो। बख्तियार खिलजी कौन था? तो मोहम्मद गोरी का सहायक सेना नायक था, ठीक है भैया, हाँ बिल्कुल ठीक है। अब देखो क्या है कि बख्तियार खिलजी मोहम्मद गौरी का सहना सेनापति था, या यूं कह लीजिए कि कुतुबुद्दीन ऐबक का सहायक सेना नायक था। और एक बात बता दें कि बंगाल और बिहार पर दोस्तों, जी हाँ, बंगाल और बिहार, बंगाल और बिहार पर पहला, पहला जो मुस्लिम आक्रमण हुआ था वो किसने किया था? तो पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ था वो खिलजी ने ही किया था, बख्तियार खिलजी ने। ये बात भी पूरी याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों, एकदम शानदार तरीके से पढ़िए। और एक बात बताइए, अगर आपसे सबसे पुराना विश्वविद्यालय कहता है तो नालंदा बता देते हो, अगर आपसे शिक्षा का प्राचीनतम केंद्र पूछा जाए तो क्या बताओगे? शिक्षा का प्राचीनतम केंद्र बताओ ताल ठोक कर। और भैया लल्लन टाप जानकारियां मिलेंगी, बस आपको बने रहना है। देखते हैं किसके पास आंसर है। शिक्षा का प्राचीनतम केंद्र पूछेगा तो आपका आंसर होना चाहिए तक्षशिला। ये रहा अगला लल्लन टाप क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। किसके शासनकाल में इब्न बतूता, अरे इब्न बतूता ने कौन सी बुक लिखी थी याद है ना? रेहला बुक लिखी थी। कौन सी बुक? रेहला लिखी थी। ये कहाँ का रहने वाला था दोस्तों? तो मोरक्को का रहने वाला था। मोरक्को कहाँ पड़ता है? अफ्रीका में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? अफ्रीका में पड़ता है। याद करो मोरक्को में हुआ था मराकैश समझौता। मराकैश समझौता आप जानते हैं दोस्तों, इतिहास की बड़ी महत्वपूर्ण घटना है। मराकैश समझौता उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ अस्तित्व में आया था। क्या अस्तित्व में आया था? डब्ल्यू टी ओ अस्तित्व में आया था। क्या बात है, शानदार आंसर सभी का एकदम भाई। संतोष आर आर, रूबी, सुमन, आरती, शानदार भैया, आलोक, अमित, एकदम बढ़िया आंसर है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? मोहम्मद बिन तुगलक। अरे पागल बादशाह भैया, एमबीटी दोस्तों, इसको क्या कहा जाता है पता है? इसको पागल, स्वप्नशील और रक्त पिपासु शासक कहा जाता है। इस पागल, स्वप्नशील और रक्त पिपासु शासक कहा जाता है भारत में, है ना। इसका तो भैया एकदम गजब कहानी है, ठीक है भैया। चलिए अब देखो भैया अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भैया, किसने, किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? लो भैया, तो तुगलक वंश की नींव किसने रखी थी दोस्तों? और एक बात बता दें कि दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा शासनकाल, अगर आप दिल्ली सल्तनत की बात करेंगे दोस्तों तो दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा है ना भैया, सबसे लंबा शासनकाल इसी का रहा था, ठीक है भैया। सबसे लंबा जो शासनकाल रहा था वो इसी तुगलक वंश का रहा था, चौरानवे वर्ष का। शानदार आंसर है सभी का, गयासुद्दीन तुगलक दोस्तों। अच्छा एक बात और आपको बताना चाहेंगे कि गयासुद्दीन तुगलक ने एक शहर बसाया था। कौन सा शहर बसाया भैया? तो इसने जो शहर बसाया था उसका नाम क्या था? उसका नाम था दोस्तों तुगलकाबाद। क्या नाम था? तुगलकाबाद। और एक बात बताएं कि भैया इसके बारे में बताने वाली है ना, तुगलक वंश के बारे में बताने वाली एक बुक भी है। क्या नाम है उसका? उसका नाम है दोस्तों तुगलक नामा। और बहुत बार पूछा गया है कि तुगलक नामा नाम की किताब किसने लिखी थी, तो याद रखेंगे अमीर खुसरो के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा दोस्तों? अमीर खुसरो के द्वारा इसको लिखा गया था। किसको? तुगलक नामा को ताल ठोक कर, ठीक है भैया, एकदम। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है भैया, एकदम शानदार है कि खिज्र खान निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित था? तो भैया खिज्र खान किस राजवंश से संबंधित है? एकदम बिल्कुल बिल्कुल। तो संतोष बाबू बिल्कुल आएंगे, पढ़ के जाओ, अगर ये भी क्वेश्चन ना मिले तो कहना, मिलेंगे, ऐसे भी क्वेश्चन मिलेंगे। तो दोस्तों गुलाम वंश का संस्थापक तो आप जानते हैं ऐबक था, ठीक है। खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी था। कौन था दोस्तों? जलालुद्दीन खिलजी था। और सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। ठीक है दोस्तों, खिज्र खां। और एक बात बताएं दोस्तों, आपसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि ये बताओ कि दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने रैयत ए आला की उपाधि धारण की थी। जी हां दोस्तों, कि तो याद जाए, याद है आपको, ये केवल और केवल पूरे इतिहास में एकमात्र शासक है जिसकी उपाधि क्या थी? रैयत ए आला। जी हां दोस्तों, रैयत ए आला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। अच्छा भैया अंकुर, अगला क्वेश्चन देखो भैया, एक और शानदार क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर एकदम दनदनाता हुआ। सिकंदर लोदी का शासनकाल बताना। इस सिकंदर लोदी का वास्तविक नाम क्या था, रियल नेम क्या था दोस्तों इसका? तो इसका रियल नेम था निजाम खान। क्या नाम था इसका? निजाम खान इसका नाम था। क्या था दोस्तों? निजाम खान था, ठीक।
अब देखो क्या है भैया कि इसका शासनकाल क्या है, तो चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह। अच्छा कोई बताएगा कि पंद्रह सौ सत्रह में, है ना भैया, सिकंदर लोदी, है ना, सिकंदर लोदी और राणा सांगा के बीच कौन सा युद्ध हुआ था, कोई बताएगा? अच्छा सिकंदर नहीं, इब्राहिम लोदी। तो भैया पंद्रह सौ सत्रह में इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी शासक बना सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद। तो Ibrahim Lodi versus, Ibrahim Lodi versus Rana Sanga, Ibrahim Lodi versus Rana Sanga दोस्तों। तो राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच कौन सा युद्ध हुआ था? अरे खानवा का युद्ध कौन बता रहा है? अरे भाई खानवा का युद्ध नहीं हुआ था, कौन सा हुआ था? अरे खानवा बता रहे हो बार बार। अरे इब्राहिम लोदी और राणा सांगा, अरे वाह क्या बात है, ये शेर ने जवाब दिया है, गजब भाई मनीष, शानदार शानदार। तो भैया इसका नाम था खातोली का युद्ध, है कि नहीं भैया? एकदम शानदार क्वेश्चन है, खातोली का युद्ध। तो भैया ऐसे युद्धों के बारे में पढ़िए, है ना, वो पानीपत और खानवा अनवा तो दुनिया जानती है, और आप आंसर आएगा तो सब फेंक के आंसर मारेंगे। तो पंद्रह सौ सत्रह याद रहेगा, हाँ बिल्कुल याद रहना चाहिए। और एकदम शानदार क्वेश्चन मिल रहे हैं तो ठोको दबाकर लाइक, कहाँ खामोश बैठे हो, एनीथिंग एनीथिंग बट खामोश, है ना भैया? किसकी आत्मकथा है एनीथिंग बट खामोश? किसकी है? खामोश खामोश खामोश, शत्रुघ्न सिन्हा की। तो भैया किस प्राचीन साम्राज्य में महिलाएं कुश्ती में भाग लेती थी? क्या बात है भैया, अरे महिलाएं कुश्ती में, बिल्कुल महिलाएं कहां से कहां पहुंच गई भैया, चांद पर चली गई। आए खतौनी दिमाग से नहीं जा रहा है, अरे बाप रे, खतौनी को दिमाग से निकाल दो, लेखपाल गिया, ठीक है भैया, लेखपाल गवा, ठीक है। अरे वाह क्या बात है भाई ईश्वर चंद जी। तो भैया राइट आंसर क्या हो जाएगा? विजयनगर साम्राज्य होगा। चोल बताई दियो कहा, विजयनगर साम्राज्य इसका आंसर हो जाएगा। तो भैया इसको सीधा सीधा याद रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए दोस्तों, शानदार धमाकेदार। अरे भैया विजयनगर साम्राज्य नहीं पढ़े का? हरिहर और बुक्का, हरिहर और बुक्का तेरह सौ छत्तीस में मोहम्मद बिन दुल तुगलक को दे दिन तुक्का, ठीक है भैया। उसके बाद तो फिर लुक्का लुक्का, एकदम शानदार विजयनगर एम्पायर आया भैया, शानदार वाला। <laughs> सर, चलो भैया ये तो वही वाला हो, हो गया कि बचपन में बच्चे क्या करते हैं, स्कूल में जैसे ही टीचर आते होते गुड मॉर्निंग टीचर, <laughs> तो वो वाली फीलिंग आती है। अरे चलो विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक, अरे बाप रे यह कौन क्वेश्चन है। हरिहर और बुक्का थे, लेकिन यहाँ हरिहर राय और बुक्का राय दोनों दिया है, तो कहां आंसर बताओगे भैया? पहले जिसका नाम आता है उसका बताओ, और बोले बांके बिहारी लाल की जय। तो अब देखो एक बात बताएं आपको, ये जो है भारत के इतिहास का सर्वाधिक पढ़ा लिखा शासक के समय में खेल हो गया, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक जिस समय भारत का, है ना भैया, दिल्ली का सुल्तान था, इसके समय में खेल हो गया। क्या आप जानते हैं सबसे बड़ा सर्वाधिक सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था? दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ा साम्राज्य अगर पूछेगा तो इसी का था, सबसे बड़ा साम्राज्य की अगर हम बात करें। अच्छा एक बात बता दे दोस्तों, जरा मजे की बात, आपको भी जानकर मजा आ जाएगा। सबसे बड़ा साम्राज्य दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक का था। अच्छा, मुगलों में किसका साम्राज्य सबसे बड़ा था, कोई बताएगा? अच्छा ये बताओ, पूरे भारत के इतिहास में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था, कोई बताएगा क्या? जी हाँ, अच्छा फटाफट बताइए कि पूरे, अच्छे दो क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज्यादा बकवास नहीं बताएंगे। देखो ये दो क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो मुगलों में सबसे बड़ा साम्राज्य आप जानते हैं कि औरंगजेब का था। किसका था? औरंगजेब का था, और सबसे लंबा शासनकाल भी इसी का रहा। भारत में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका बताओगे? अशोक का बताना। किसका बताना? अशोक का बताना। लेकिन दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक का बताना। अब इसके समय में क्या खेल हुआ? इसके समय में खेल ये हो गया कि यहाँ तेरह सौ, यहाँ तेरह सौ सैंतालीस में बहमनी साम्राज्य स्थापित हो गया। कौन सा भैया? बहमनी साम्राज्य स्थापित हो गया। अच्छा एक बात और है कि जो चीज जितनी ज्यादा होती है उसको संभालना उतना ही टफ होता है। ठीक है भैया, हाँ ठीक है भैया। अब देखो जरा ध्यान दीजिए भैया, हाँ देखो ऐसा है, अरे भाई ये वाला क्वेश्चन मेरा गलत नहीं हो गया, अगर मैं मैं गलत हूं इस क्वेश्चन में तो आयोग भी गलत है, ठीक है। और ध्यान देना आयोग भी क्यों गलत है, क्योंकि आयोग ने यह क्वेश्चन पूछा है, ना विश्वास हो तो जाकर देख लेना ना, ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है और ये यूडीए एलडीए का 2015 का पूछा गया क्वेश्चन है, यूडीए एलडीए का 2015 का पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है भैया। अब देखना एक बात समझो कि ये जो है आपका मोहम्मद बिन तुगलक के समय में तेरह में बहमनी साम्राज्य स्थापित हुआ और यहां पर 1336 में कौन सा दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य स्थापित हुआ। कौन सा दोस्तों? विजयनगर साम्राज्य स्थापित हुआ। समझ पा रहे हैं? अब देखो इसका संस्थापक तो आप जानते हो हरिहर और बुक्का बताई दिया। इसका संस्थापक कौन था? तो इसका संस्थापक था अलाउद्दीन बहमन शाह। क्या था? अलाउद्दीन बहमन शाह। तो इन दोनों का नाम खोपड़िया में डाल लो। और दोस्तों जिसका साम्राज्य जितना बड़ा रहता है उतना संभालना मुश्किल होता है, इसीलिए अगर कभी आपसे पूछ ले कि मध्यकाल में सर्वाधिक विद्रोह किसके समय में हुए, तो याद रखना मित्रों कि सर्वाधिक विद्रोह किसके समय में हुए? मोहम्मद बिन तुगलक के समय में सर्वाधिक विद्रोह हुए, ताल ठोक कर। ठीक है भैया, हाँ बिल्कुल भाई, सच का सामना, <laughs> यही बात तो हम भी उस दिन भी बता रहे थे, है ना। अब देखो क्या है कि मोहम्मद बिन तुगलक दोस्तों इसके समय में सबसे ज्यादा विद्रोह हुए था। ये बताओ विद्रोहों का नगर आपने कभी पढ़ा है? कौन बताएगा? कोई ऐसा सूरवीर जो ये बताए कि विद्रोहों का नगर किसे कहा जाता था? मध्यकाल में विद्रोहों का नगर किसे कहा जाता था, या दूसरे शब्दों में कहें तो मध्यकाल में सर्वाधिक विद्रोह कहां हुए? जी हां, कोई ना कोई जरूर सूरवीर होगा, क्योंकि धरती वीरों से खाली नहीं है। जी हां, धरती वीरों से खाली नहीं है। तो फटाफट बताइए दोस्तों, कौन है जो ऐसा आंसर देगा इस क्वेश्चन का, सबसे ज्यादा विद्रोह कहां पर हुए या विद्रोहों का नगर किसे कहा जाता है? तो भैया ये कहा जाता है लखनौती को। अरे लखनऊ नहीं बबुआ, लखनौती, जो उस समय बंगाल की हुआ करती थी राजधानी, ताल ठोक कर, है ना भैया? हाँ ठीक है, तो लखनौती को कहा जाता था विद्रोहों का नगर। ठीक है, तो याद रखेंगे एकदम शानदार तरीके से। ई रहा अगला क्वेश्चन, फटाफट बताओ भैया, है ना।
क्वेश्चन है कि लंगर की परंपरा किसने आरंभ की थी? अरे बाप रे भैया, याद करो दोस्तों, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे दोस्तों? तो सिख धर्म के संस्थापक थे गुरु नानक। अच्छा, कोई ऐसा है, कोई ऐसा शूरवीर जो ये बता सके कि सिख धर्म की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? जी हाँ, सिख धर्म की स्थापना के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? सिख धर्म की स्थापना, चलो यही बता दो कि सिख धर्म की स्थापना कब हुई थी, यही बता दो, सिख धर्म की स्थापना कब, यही बता दो। चलो बताओ फटाफट, है ना? ये तो पढ़ा होना चाहिए ना, आपको नहीं लगता कि ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं? <laughs> एकदम आते हैं भैया, बताओ बताओ। अरे वाह, अरे सच का सामना महोदय, शानदार, बस सौ साल आगे चले गए। चौदह सौ निन्यानवे दोस्तों, कब? चौदह सौ निन्यानवे। और आप जानते हैं कि इस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? सिकंदर लोदी था। एकदम सही पकड़ा है, तभी तो मैं कहता हूं ना कि धरती वीरों से खाली नहीं है, बस खोजने की बारी है। अरे खोजते जाओ और पाते जाओ भैया। तो गुरु नानक ने, गुरु नानक ने ही लंगर की परंपरा भी स्टार्ट की थी, इनको भी याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है, शानदार तरीके से। और एक बात बताएं कि गुरु नानक ने इसको स्टार्ट जरूर किया था, लेकिन इसे अस्थाई किसने बनाया? तो गुरु अंगद ने इसको अस्थाई बनाया, ठीक है, इस बात को भी आपको याद रखना चाहिए। और अंतिम गुरु कौन थे? तो लास्ट गुरु जो थे सिखों के लास्ट गुरु वो थे गुरु गोविंद सिंह दोस्तों। बहुत शानदार है ना भैया? नहीं नहीं आरती जी कोई बात नहीं, संभालिए संभालिए संभालिए। लो भैया एक और शानदार क्वेश्चन, किस मुगल शासक के आदेश पर सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को मार दिया गया था? अब मैं यहां आपको बताऊंगा सिखों और मुगलों का संबंध एकदम शानदार, आज के बाद नहीं भूलेगा अगर ध्यान से बस मन लगाकर सुन लीजिए, ठीक है भैया। हाँ चौदह सौ निन्यानवे, हमने भी पंद्रह सौ निन्यानवे लिख दिया क्या? हाँ ठीक है, चौदह सौ निन्यानवे लिखा है। <laughs> चलो भैया एकदम भाई मनीष। अब देखो दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि अकबर के समय में देखो होता क्या है कि पूरी बात बता देते हैं, चलो आंसर बता के फिर अगले पेज पे एकदम इत्मीनान से देखते हैं। सबसे पहले तो बाबर का देख लो भैया, तो बाबर और हुमायूं इन दोनों के समकालीन कौन था भैया? इन दोनों के समकालीन थे गुरु नानक दोस्तों। कौन समकालीन थे? गुरु नानक इसके समकालीन थे, है ना भाई। तो इन दोनों के समकालीन थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, लेकिन कोई बवाल नहीं हुआ इनके समय में, ठीक है। इसके बाद कौन आया? इसके बाद आया अकबर। तो अकबर के समय में कौन कौन मिलेगा आपको? अकबर के समय में आपको मिलेंगे भाई अमरदास, है ना, और अमरदास के साथ इनके संबंध अकबर के अच्छे थे। इसके बाद मिलेंगे रामदास, इनके साथ भी संबंध अच्छे थे। लेकिन इसके बाद हुआ क्या? इसके बाद आया जहांगीर, और जहांगीर के समय में हुई हुआ बवाल, ठीक है। कौन था भैया? अर्जुन देव था। कौन आना, कौन थे? अर्जुन देव गुरु थे, और इनके समय में जहांगीर था। तो अर्जुन देव को क्या किया इसने? मरवा दिया था दोस्तों, है ना भाई, मरवा दिया था, ठीक है। अब जब जहांगीर ने अर्जुन देव को मरवा दिया तो अगले गुरु जो आए जिनका नाम था हरगोविंद। क्या नाम था दोस्तों? हरगोविंद।
हरगोविंद ने आते ही, जहांगीर के समय में ही जब अर्जुन देव के उत्तराधिकारी हरगोविंद आए तो इन्होंने आते ही सिखों को लड़ाकू बना दिया। आते ही सिखों को क्या किया? सिखों को लड़ाकू जाति में बदला। जी हाँ, और इनको मांसाहार की अनुमति दी और अपनी रक्षा के लिए मुगलों का सामना करने के लिए तैयार किया। और गुरु हरगोविंद को दोस्तों जहांगीर ने दो साल तक ग्वालियर में कैद रखा। क्या आप जानते हैं कि इनको दो साल ग्वालियर में कैद रखा था? जी हाँ दोस्तों, बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे। दो साल तक अर्जुन देव सॉरी हरगोविंद को जहांगीर ने ग्वालियर में कैद रखा था। इसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट नाम आता है वो सीधा सीधा औरंगज़ेब के समय में आता है। औरंगज़ेब के समय में क्या हुआ कि तेग बहादुर को, गुरु तेग बहादुर को, है ना भैया, मरवा दिया गया। तेग बहादुर को मरवा दिया भैया, ठीक है भैया, मरवाया, ठीक है। और इसके बाद क्या है भैया कि गुरु गोविंद सिंह ने तो कई सारे युद्ध लड़े मुगलों के साथ। गुरु गोविंद सिंह ने मुगलों के साथ कई युद्ध लड़े, ठीक है। तो जिसमें आप देखेंगे कि चकमोर का युद्ध करके है, और भी कई सारे युद्ध हैं, खिदराना का युद्ध है, कई सारे युद्ध हैं, ठीक है। तो कई सारे युद्ध लड़ेंगे गुरु गोविंद सिंह, और गुरु गोविंद सिंह भी औरंगज़ेब के ही समकालीन होंगे, औरंगज़ेब के ही समकालीन होंगे गुरु गोविंद सिंह। लेकिन अब ये तो पूरा सिख गुरुओं का इतिहास हो गया मुगलों के कॉन्टेक्स्ट में। इसके बाद एक चीज जानिएगा कि सभी जब दस गुरु कहना दस, सभी दस गुरुओं के बाद गुरु गोविंद सिंह ने नियम बना दिया कि भाई इसके बाद कोई गुरु नहीं होगा। तो गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद सिखों का पहला राजनीतिक नेता कौन हुआ? पहला सिख राजनीतिक नेता कौन बताएगा दोस्तों? पहला सिख राजनीतिक नेता बताओ जरा ताल ठोक के। तो पहला सिख राजनीतिक नेता बताओ, फटाफट आंसर आना चाहिए, सभी का आंसर आना चाहिए। पहला सिख राजनीतिक नेता बताओ भैया। बिल्कुल, तो पहला सिख राजनीतिक नेता कौन था भैया? अरे बंदा बहादुर तो था, बंदा बहादुर तो था दोस्तों, जिसे हम लक्ष्मण दास या लच्छन दास भी कहते हैं। बंदा बहादुर को 1716 में दिल्ली में फांसी दी गई थी दोस्तों। कहां पर? दिल्ली में फांसी दी गई थी, ठीक है। और इस समय मुगल शासक कौन था दोस्तों? इस समय मुगल शासक था जिसको लंपट मूर्ख कहा जाता है, है ना, सॉरी घृणित कायर कहा जाता है, फर्रुख शियर दोस्तों। कौन था? फर्रुख शियर, ठीक है। तो इसको भी जरा याद रखना है ना, इसको भी याद रखना। तो फर्रुख शियर बंदा बहादुर, ठीक है भैया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। ले भैया, तो मिलान वाली बात है कि सही ढंग से मेल नहीं खाता, ये बताना, ताल ठोक कर बताएँगे। पूछता है भारत भैया, इनमें से कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता? तो भैया 1333 में इब्न बतूता भारत पहुँचा, 1506 में गुरु नानक का जन्म हुआ, अरे 1290 में मार्को पोलो ने भारत का दौरा किया, चौदह सौ अट्ठानवे वास्को डी गामा। तो भैया आप तो समझ ही गए होंगे। जी हाँ, अरे सियार नहीं फर्रुख सियार, <laughs> सियार ये भी सही है, फर्रुख फर्रुख अलग कर दो, सियार सियार अलग कर दो, ठीक है। हाँ ए भाई ताल ठोक कर लाइक करते चलो, ऐसे कैसे काम चलेगा? हाँ क्या बात है भाई मनीष बाबू, एकदम सही बताया। तो गुरु नानक जो है, इनका जन्म कब हुआ था? चौदह सौ उनहत्तर में जन्म हुआ था, समझ रहे हो? बिल्कुल चौदह सौ उनहत्तर में, जैसे अठारह सौ उनहत्तर में जन्म हुआ था किसका?
महात्मा गांधी का। वैसे याद रखो ताल ठोक के। निम्नलिखित में से किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय के लिए? भैया, ये बुड़बक आदमी, ठीक है, क्या बताया जाए। तो भैया इतिहासकार लेन पूल ने क्या लिखा? इतिहासकार लेन पूल ने इनके बारे में लिखा कि फलाने डॉट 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 जीवन भर लड़खड़ाते रहे और लड़खड़ाते हुए ही जीवन से निपट लिए। कौन भैया? शाहजहां नहीं, हुमायूं। ठीक है, और एक बात बताएं, दरअसल में हुमायूं ने एक नगर बसाया था जिनका, जिसका नाम था दीन पनाह नगर। कौन सा दोस्तों? दीन पनाह नगर। तो दीन पनाह नगर में ही इनकी मृत्यु हुई थी। पुस्तकालय के बड़े शौकीन थे। लेकिन एक बात बताएं दोस्तों, क्या कोई बताएगा कि भाई देखो चित्रकला का स्वर्णकाल जहांगीर के शासनकाल को कहते हैं, ये आप जानते हैं, सभी लोग जानते हैं कि चित्रकला का स्वर्णकाल जहांगीर के शासनकाल को कहते हैं। लेकिन क्या कोई बताएगा कि मुगल चित्रकला की नींव किसने रखी थी? मुगल चित्रकला की नींव मैं आपको कुछ ऐसा बताने का प्रयास कर रहा हूं जो आप मध्यकालीन भारतीय इतिहास पढ़कर भी नहीं पढ़ पाते हैं या फिर आप उसे ध्यान में नहीं रख पाते हैं, तो मैं वो बताने का प्रयास कर रहा हूं। मुगल चित्रकला की नींव बताइए। जी हाँ दोस्तों, और ये क्वेश्चन खूब आते हैं। मुगल चित्रकला की नींव किसने रखी थी भाई? है कोई बताने वाला? ले भैया, कौन बताएगा? अरे वाह, शानदार मनीष बाबू, गजब, धरती एकदम वीरों से खाली नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? हुमायूं। <laughs> एकदम भाई आरती हुमायूं ही है। अब आप डर रहे हो आंसर देने से, गलत हो जा रहा है हर बार है। निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट द्वारा आगरा के किले का निर्माण कराया गया था? देखो भाई छोटका सा ट्रिक रख लो, क्या? अलाई। और इक्वेशन खूब बार आता है। देखो आ से क्या हो जाएगा? आ से हो जाएगा दोस्तों आगरा, ठीक है। ला से क्या हो जाएगा? ला से हो जाएगा लाहौर, ठीक है। और ई से क्या हो जाएगा? ई से हो जाएगा इलाहाबाद। क्या हो जाएगा? इलाहाबाद। बस ठीक है, अलाई कर लो, काम खत्म। ये तीनों किले किसने बनवाए? अकबर ने बनवाए। अच्छा एक बात और याद रखना कि भैया लाल किला जो दिल्ली वाला है वो किसने बनवाया था? वो शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है भैया, ये शाहजहां ने बनवाया था। और एक बात और बताएंगे कि भैया इस लाल किले में एक है दीवान आम। क्या है भैया? दीवान आम, आम लोगों के लिए। और इसी में क्या है? दीवान खास। क्या है? दीवाने खास दोस्तों, खास लोगों के लिए। तो ये दीवाने आम दीवाने खास भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, और पेपर में दीवाने आम और दीवाने खास से भी क्वेश्चन खास खास आते हैं। अरे भाई साहब इसलिए आते हैं क्योंकि शाहजहां ने क्या बनवाया था? अपने बैठने के लिए मयूर सिंहासन। क्या बनवाया था दोस्तों? मयूर सिंहासन बनवाया। और इस मयूर सिंहासन का जो मुख्य स्थापत्यकार था वो कौन था? इसका मुख्य स्थापत्यकार दोस्तों कौन था? इसका मुख्य स्थापत्यकार था बेबादल खां, बेबादल खां। और याद करना आसान है, क्यों भैया? When Badal गरजिंग then Mayur dancing, when Badal गरजिंग Mayur dancing. तो भैया जब बादल गरजते हैं मयूरवा डांस करता है भाई। हाँ एकदम भाई मनीष, एकदम। और देखो भाई, और देखो, और एगो बात समझो कि भैया ये दिल्ली मां, दिल्ली मां लाल किला तो इसने बनवा दिया, लेकिन दिल्ली का पुरनका वाला किला किसने बनवाया था, ये कौन बताएगा? तो दिल्ली का पुराना किला किसने बनवाया था, कौन बताएगा? है किसी के पास जवाब? है कोई शेरवीर? अरे भाई शेर वीर छोड़ो, शेर शाह याद कर लो। क्या याद कर लो? अरे शेर शाह मूवी ना याद कर लेना, शेर शाह सूरी। किसने भैया? शेर शाह सूरी ने ताल ठोक के। चलिए एकदम भैया अमित बाबू अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। ई रहा अगला क्वेश्चन, बताओ भैया। क्वेश्चन है कि बिहार राज्य के सासाराम शहर में, बिहार राज्य के सासाराम से शेरशाह सूरी ने रोहतासगढ़ का किला भी बनवाया था। हाँ, शेरशाह सूरी डे, अरे शेरशाह सूरी के बाद डे कहां से आ गया? कल ही गया था। अरे क्या बात है भैया, सच का सामना। कल ही गए थे पुराना किला, का अकेले गए थे? पर सही सही बताना, अकेले गए थे? कौन कौन गया था? पंद्रह चालीस, हाँ बिल्कुल भाई बिल्कुल आलोक। बिहार राज्य के सासाराम शहर में, अरे बाप रे यह कोनो क्वेश्चन है, है तुरंत आंसर फेंक के मारो। अच्छा ये बताओ, मकबरा स्पेशल पढ़ा देगा, मकबरा स्पेशल बता देगा, ताल ठोक के एकदम वीके का जी के अंदाज में। अरे बताओ पहले, हाँ में जवाब दो तब बताएंगे। वीके का जी के अंदाज में मकबरा स्पेशल बता दें, अगर यस में जवाब आएगा तब बताएंगे, नहीं तो ऐसे नहीं बताएंगे, अगले क्वेश्चन निकल लेंगे। चलो यस में कितने लोगों का कमेंट आया है, कितना लोगन का कमेंट आया है भाई? आए यस यस बता दे, सारे मकबरे बता दे, सब निपटा दे जितने भी इंपॉर्टेंट वाले हैं। अरे तो आओ फिर इरशाद इरशाद इरशाद, क्या बात है। चलो देखो, आज सवेरे सवेरे अभिषेक सर एगो शायरी मारिन, उमा बताइन कि आ, आ, मेरे कुछ ऐसा मतलब नॉर्मली बता रहे थे। उन्होंने कहा कि मेरे सीने के छालों को लोग शायरी समझ लेते हैं, तकलीफ तो तब ज्यादा होती है जब वो उस पर भी वाह वाह करते हैं। तो हमने कहा हद है, तो का, का करवाना चाह रहे, कबूल है कबूल है कबूल है। चल चलिए भाई, तो देखा जाए पहले ताल ठोक के। तो सबसे पहले हम बताएंगे मोइनुद्दीन चिश्ती चचा को। हे भैया मोइनुद्दीन चिश्ती, तो मोइनुद्दीन चिश्ती के मकबरा कहाँ है? ये तो हर बच्चा बच्चा जानता है। कहाँ है? अजमेर में है। कहाँ पर है? अजमेर शरीफ, जानत हो ना, राजस्थान वाला। और देखो निजामुद्दीन औलिया, का बात है भैया, निजामुद्दीन औलिया बड़ा शानदार आदमी थे भैया। निजामुद्दीन औलिया, इसको है ना याद कर डालो, कहाँ मिलेगा? <laughs> दिल्ली में। जी हाँ दोस्तों। और देखो, अरे शेख सलीम चिश्ती, शेख सलीम चिश्ती नहीं याद है, जहांगीर याद है कि नहीं? तो इनका जो है मकबरा कहाँ है? फतेहपुर सिकरी आगरा। फतेहपुर सिकरी का पूरा का पूरा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाल दिया। चलो भैया और बताओ फटाफट, तो बाबर का मकबरा कहाँ मिलेगा? बाबर का मकबरा मिलेगा काबुल में। पहले बाबर को मरने के बाद आगरा में आराम बाग में दफना दिया गया था, फिर बाद में इसकी आत्मकथा पढ़ी गई तो ये जो है कहाँ ससुरा दफन होना चाहता था, अफगानिस्तान में। तो ये हुआ, इसका जो भी हड्डी कुड्डी बचा है ले जाओ यार दफना का, ठीक है। तो बाबर का काबुल। और दोस्तों इसके बाद इसका हुमायूं का, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? तो भैया हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है। और दोस्तों इसको क्या कहा जाता है पता है? अरे भाई इसको ताजमहल का पूर्वगामी कहा जाता है, ठीक है, ताजमहल का पूर्वगामी कहा जाता है। क्यों पता है? क्योंकि इस हुमायूं के मकबरे का निर्माण हुमायूं की पत्नी हाजी बेगम ने करवाया था। किसने करवाया था? हाजी बेगम ने। याद में जिसके बना है वो हंसी ताजमहल, याद में जिसके लिखे है ना, कोई शामो सहर सोख गजल, ठीक है। तो भैया वो तो जैसे ताजमहल बना है मुमताज महल की याद में, एक पति ने अपनी पत्नी की याद में बनवाया है, वैसे ही है ना यहां पर एक पत्नी ने अपने पति की याद में बनवाया है। इरशाद इरशाद इरशाद, है ही नहीं भैया? तो इसलिए ठीक है। बाकी ये क्या, वैसे ये प्यार व्यार की कोनो निशानी विशानी नहीं है, ठीक है। ये लोग का क्या निशानी बनवाएंगे भाई? ताजमहल बनवाया शाहजहां ने, इतनी पत्नियां थी, एक पत्नी के लिए ताजमहल बनवा दिया तो कौन सा पहाड़ टूट पड़ा भाई, कौन सा तीर मार दिया? अरे प्रेम की निशानी माननी है तो उस राम सेतु को मानिए जिसको श्री रामचंद्र जी ने अपनी है ना प्यारी सीता माता को प्राप्त करने के लिए कहां चले गए भैया? बिल्कुल बेहतरीन राम सेतु बनाकर है ना श्रीलंका चले गए। लंका के रावण का जो ईगो है, घमंड है, चूर चूर करके नस्त नाबूद करके लौटे। जी हाँ दोस्तों, चलो फिलहाल क्या करें, बस इतिहास है, पढ़ते जाओ। हुमायूं के बाद आएगा अकबर का नंबर, सबका नंबर आएगा और सबका कटेगा, ठीक है, सबका कटेगा और जब कटेगा तो डीजे भी बजेगा। अकबर का मकबरा कहाँ है? आगरा के सिकंदरा में, ठीक है भैया, आगरा के कहाँ दोस्तों? सिकंदरा आगरा में दोस्तों। इसके बाद तो भाई सीधा सीधा फिर जहांगीर का आ जाएगा। जहांगीर का मकबरा कहाँ है? तो जहांगीर का मकबरा दोस्तों ये आपका लाहौर में है। अच्छा एक बात और कि जहांगीर की प्रिय पत्नी नूरजहां, हाँ, जहांगीर की प्रिय पत्नी नूरजहां, तो नूरजहां जहांगीर की हमें लग रहा है तीसरी या चौथी बीवी थी और ऊपर से नूरजहां के भी दूसरे पति थे जहांगीर। काहे बताएं, ये लोग मतलब गजबे खेल खेल रहे थे। नूरजहां, इनका मकबरा भी लाहौर में है, है ना, अगल बगल नहीं है लेकिन है। शाहजहां का मकबरा कहाँ है? शाहजहां का मकबरा और इनकी पत्नी मुमताज महल, मुमताज महल को कहते हैं अर्जुमंद बानो बेगम, दोनों का मकबरा हुए ताजे महल है आगरा वाला, ठीक है। शाहजहां के बाद आता है औरंगजेब का नंबर। औरंगजेब दोस्तों, अब मियाँ बीवी हर जगह, देखो मियाँ बीवी एक ही जगह है, ये देखो यहाँ पर मियाँ बीवी एक ही जगह लाहौर में, ये देखो मियाँ बीवी एक ही जगह। अब औरंगजेब का नंबर आया है और इसकी पत्नी जिसका नाम था रबिया उद दुर्रानी, क्या नाम था दोस्तों? रबिया उद दुर्रानी। तो रबिया उद दुर्रानी दोस्तों, इन दोनों का मकबरा भी कहां पर है? औरंगाबाद में है। खैर औरंगाबाद का नाम बदल गया है, औरंगाबाद महाराष्ट्र का नाम क्या हो गया? संभाजी नगर। क्या हो गया दोस्तों? संभाजी नगर, एकदम ताल ठोक के हो गया भैया। तो ई रहा क्या? ई रहा मकबरा स्पेशल इन वीके का जीके स्टाइल ताल ठोक के, तो एकदम खोपड़िया में छाप डालो है ना भैया। हाँ, इतना शादी काहे करते थे, भरे रहते थे ना ससुरे। चलो आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन देखें। ई रहा अगला क्वेश्चन, एकदम शानदार है ना। हाँ वो, अरे भैया मुकेश बाबू देखो इतना प्यारा सा, ओले ले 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 लो, लो, इतना इतना प्यारा सा सवाल, इतना मासूम सा सवाल कौन पूछता है यार, है ना? देखो कितनी मासूमियत से सवाल पूछ रहे हैं कि सर नूरजहां क्या वाकई बहुत खूबसूरत थी? अरे सर जी से क्या पूछ रहे हो, सर जी नूरजहां देखे हैं का? हद है यार, ठीक है, है ना? उस जमाने में थोड़ा ना हम पैदा हुए थे। मतलब एक बार हमने कह दिया कि हम हजारों सालों से पढ़ा रहे हैं, इसीलिए पढ़ा पढ़ा के शरीर जर्जर हो चला है, तो मतलब आराम से आराम सवाल पूछो कि नूरजहां कैसी थी, ठीक है। अरे तुम, है ना, चाहे तुम उसका इतिहास पूछ रहे हो और मेरा भविष्य खराब हो जाएगा भाई, ठीक है। हाँ पता नहीं भाई मेरी वाली भी कहीं देख रही होगी, पता चला जो है उसको लगेगा कि ये कहा भैया नूरजहां को भी देखा है क्या इन्होंने, वाकई में ये प्राचीन काल के हैं, ठीक है। तो ये होगा वो भाई <laughs> निपटाओ इसको, ठीक है। खैर चलो, भारत में जहांगीर, अरे मतलब मेरी वाली का मतलब कोई तो होगा ना जो मेरे भी जीवन में आएगा, सबके जीवन में आता है वो तो। देखो क्या है, वो सच्चाई है, उसमें उससे बच नहीं सकते, ठीक है। अब ये थोड़े ना है कि भाई शादी विवाह तो एकदम लगा रहता है, वो तो होना ही है, ठीक है। क्या बात है, मनीष बाबू ने कुछ अर्ज किया है, लिखा है कि तुम हुस्न नहीं आग का दरिया हो, हमें तुमसे मोहब्बत नहीं क्योंकि तुम <laughs> ए भाई डॉट डॉट डॉट, अरे रहन दो यार, पढ़ाई कर लो। चलो, भारत में जहांगीर का शासन काल दोस्तों ये भी यूपी ट्रिपल एस सी ने पूछा था, ठीक है। शुरू हुआ था 1605 में और 27 में निपट गया। <laughs> ए भाई मौज कर दी मतलब मनीष बाबू तुम वाकई जो है। चलो अगला देखो भाई, हाँ अरे भाई देखो वो बड़ा बढ़िया कुमार विश्वास जी ने कहा है कि भ्रमर कोई, भ्रमर कोई कुमुदनी पर मचल बैठा तो हंगामा, भ्रमर कोई कुमुदनी पर मचल बैठा तो हंगामा, हमारे दिल में कोई ख्वाब पल बैठा तो हंगामा, अभी तक डूब कर सुनते थे जो किस्सा मोहब्बत का, मैं किस्से को हकीकत में बदल बैठा तो हंगामा। है ना भैया, बहुत एकदम सटीक लाइन कही है। चलिए खैर, भ्रमर कुमुदनी पर नहीं मचलता है, ठीक है, मतलब अगर वर्तनी रूप से देखा जाए, ठीक है, शुद्ध रूप से तो सही नहीं है, लेकिन ठीक है बना दिया गया है, ठीक है। चलो तो ताल ठोक कर बताओ, पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? ठीक, अरे भाई ए, आ तीन चार, ए भाई मनीष बाबू क्या करवाना है, है? इतिहास के शिक्षक हैं, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, मतलब तुम ही पकड़े जाओगे पहले। <laughs> चलिए भाई बताइए फटाफट क्या आंसर होना चाहिए। तो भैया पहला कठपुतली मुगल शासक कौन था भाई? एक तरफ से सभी का आंसर आना चाहिए भाई, एक तरफ से सभी का आंसर आना चाहिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल शानदार। <laughs> मैं किससे को, हाँ गजब, जहांदर शाह दोस्तों, जहांदर शाह, ठीक है। दरअसल में क्या है, जहांदर शाह को क्या कहते हैं पता है? इसको कहते हैं लंपट मूर्ख, ठीक है, मतलब गजब की कहानी है इन लोगों का, लंपट मूर्ख, ठीक है भैया, लंपट मूर्ख। और देखो ये फर्रुख सियर को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं घृणित कायर, है ना, क्या कहते हैं इसको, घृणित कायर कहते हैं। मतलब क्या है बताएं, एक तो ये थे नमूना, है ना भैया, ये नमूना थे। इनका नाम क्या था, इनका कहते तो रंगीला है भैया, रंगीला, गुड्डू रंगीला नहीं, इनका नाम रंगीला था, ठीक है। खैर अब देखो एगो बात बताएं, बहादुर शाह का तो काहे बताएं, अगर इनको बहादुर शाह प्रथम मान लिया जाए तो इनको कहा जाता था साहेब बेखबर। मतलब नाम से समझ में आता है कि ये सब के सब नमूने थे, ठीक है, सब के सब नमूने थे, वो भी बड़े वाले नमूने, क्या बताए। चलिए जहांदर साहब को पता है, जहांदर साहब <coughs> सॉरी, जहांदर शाह को कठपुतली शासक क्यों कह रहे हैं पता है? तो इसको पहला कठपुतली शासक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये जो जहांदर शाह जो है ना, ये जुल्फिकार खां, उस समय का एक बड़ा फेमस सरदार था जिसका नाम था जुल्फिकार खां, की मदद से राजा बना था। मतलब बताओ यार, दूसरे के मदद से राजा बनेंगे, मतलब खुद के अंदर कोनो पुरुषार्थ नाम की चीज नहीं है, ठीक है भैया। हाँ, उनकी आती नहीं हमारी जाती नहीं, क्या बताएं भैया। तो जुल्फिकार खां की मदद से राजा बने थे, इसीलिए कठपुतली थे। किसी और के देखो, वो कहते हैं ना कि भाई अगर आपको है ना बाई बाई मिस्टेक या क्यों कह लीजिए बाई चांस सफलता मिली है तो कितने दिन संभलेगी, है कि नहीं। चलो, तो अकबर के दरबार में प्रसिद्ध कवि कौन थे? ले भैया, तो क्या राजकवि स्पेशल बता दें, राजकवि स्पेशल बता दें। हाँ भैया, अच्छा भैया योगेंद्र बाबू टीजीटी के लिए नहीं बबुआ, ऐसा तो कोनो प्रावधान ना है हमारे यहाँ भाई, ठीक है। लेकिन आप अगर हमारी हिस्ट्री देखेंगे तो आपको टीजीटी में भी एकदम कसम से बता रहे हैं लल्लन टाप फायदा मिलेगा, ठीक है, कौनो इसमें दो राय नहीं है। फिलहाल अकबर के दरबार में, चलो ठीक है, आंसर तो खैर आप बता ही दोगे। देखो तुलसीदास कौन बता रहा है, इतने विलक्षण प्रतिभा वाले कहां से आ जाते भाई, तुलसीदास बता रहे हैं, याद है, ठीक है। कैसे काम चलेगा, बीरबल तो थे नहीं, तुलसीदास तो थे नहीं, बैरम खान थे नहीं, तो रहीम है ना, अब्दुल रहीम खान खाना बता लो, क्या करोगे, काम चलाना पड़ेगा, है तो है, ठीक है भैया, हाँ एकदम ठीक है। तो अकबर के दरबार में है ना, एकदम रहीम खान खाना से काम चलाना पड़ेगा। वैसे अकबर के दरबार में जो कवि थे वो कौन थे बताओ? तानसेन इतने बेहतरीन कवि थे, इनका तान यहां पर गड़बड़ हो गया। इसके अलावा फैजी भी कवि थे, वो भी ऑप्शन में नहीं दिया है। क्या बताएं, मतलब एकदम खेल हो गया बबुआ इस क्वेश्चन के साथ, ठीक है। हाँ सर, करंट से भी खोज लाते हैं सुंदरियां। <laughs> अरे भाई आलोक <laughs> चलो देखो, अब देखो यहां बात समझो कि खेल हो गया। अकबर के समय में दरबारी कवियों में तो तानसेन का भी नाम आता है, ये फौजी नहीं, फौजी नहीं, फैजी का नाम भी आता है, अब्दुल रहीम खान खाना। ये अब्दुल रहीम खान खाना कौन है? अरे सतसई, सतसई नहीं पढ़ो, रहीम सतसई, रहीम सतसई भाई, रहीम के दोहे पढ़ो कि नहीं? तो रहीम सतसई दोस्तों। अच्छा ये बताओ, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है और खास करके UPSSSC वालों का तो फेवरेट है का कि कौन से एक मुस्लिम है ना? कौन से एक मुस्लिम लेखक का हिंदी साहित्य में बड़का बड़का योगदान है? बताओ जरा कि कौन से एक, है ना, मुस्लिम लेखक का हिंदी साहित्य में बड़का बड़का योगदान है भैया? फटाफट बताओ, कौन बताएगा? <laughs> भैया, अरे क्या बात है भाई प्रियंका जी, धन्यवाद। देखिए भाई, फटाफट बताइए भाई, एक तरफ से सभी का आंसर आना चाहिए। है किसी की बात जवाब नहीं है। अरे क्या बात है मनीष बाबू, शानदार। तो अब्दुल रहीम खान खाना, काहे काहे कि रहीम सब सही लिख डाले ना, रहीम के दोहे है ना। हाँ कबीरा कबीरा है ना, कबीरा तेरे देश में भांति भांति के लोग। अच्छा ये बताओ, का वीके का जीके अंदाज में भारत के इतिहास में जितने राजकवि हैं सबको फोड़ दिया जाए? अरे मतलब पढ़ लिया जाए, पढ़ लिया जाए। चलो आओ, हैं यार, यस में तो कमेंट कर दिया करो, कलेजे को ठंडक मिलती थोड़ी भाई। अरे भाई देखो, राजकवि स्पेशल, राजकवि स्पेशल इन वीके का जीके स्टाइल। का आप तैयार हैं? का आप तैयार हैं? तो तैयार हैं तो आइए जरा एकदम देखा जाए एकदम लल्लन टाप तरीके से। अरे यहाँ जीके जीएस में असली लल्लन टाप तो यह है, असली सुख यह है, ठीक है, असली सुख यह है। देखो अब देखो शुरुआत करेंगे कहां से, शुरुआत हमनी करल जाई अश्वघोष से। कहां से शुरुआत करेंगे? अश्वघोष से शुरुआत करेंगे, जो कि किसके समय में थे? कनिष्क के समय में थे। और बताओ आगे चलें तो याद करो दोस्तों कौन, अरे हरिषेण याद है? हरिषेण किसके दरबारी कवि थे? समुद्रगुप्त के थे। किसके थे? समुद्रगुप्त के थे। जी हाँ दोस्तों, इसी प्रकार से याद करिए कालिदास किसके दरबारी कवि थे मित्रों? कालिदास किसके थे भैया? तो चंद्रगुप्त प्रथम के थे। जी हाँ, और वत्स भट्टी किसके दरबारी कवि थे? तो वत्स भट्टी दरबारी कवि किसके थे भाई साहब? तो ये थे कुमारगुप्त प्रथम के। किसके? कुमारगुप्त प्रथम के थे दोस्तों। इसी प्रकार से आप याद करिए तो बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो बाणभट्ट दोस्तों दरबारी कवि थे हर्षवर्धन के। अच्छा, हर्षवर्धन के ही समकालीन थे कौन? पुलकेशिन द्वितीय, जो दक्षिण भारत के थे। तो पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि कौन थे? तो रवि कीर्ति थे दोस्तों। कौन थे? रवि कीर्ति थे। अरे रवि कीर्ति को नहीं जानते हैं? अरे एहोल अभिलेख पढ़ा है कभी? एहोल अभिलेख इन्होंने ही तो लिखा था, रवि कीर्ति ने तो एहोल अभिलेख लिखा था भाई साहब, ठीक है। और सुनो, और सुनो, अभी कहानी खत्म थोड़ा ना, इसके बाद और आगे चलेंगे तो पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान, तो पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान के तो जानते ही होंगे। चंद्रबरदाई, अरे नाम तो जानते होंगे, बिल्कुल सुनो होगे, पृथ्वीराज रासो भी पढ़े होंगे, ठीक है, पृथ्वी है ना चंद्रबरदाई। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद मोहम्मद गौरी, ओ बाबू <laughs> मोहम्मद गौरी का, मोहम्मद गौरी का मोहम्मद गजनवी का, नहीं गजनवी का, महमूद गजनवी का कौन था? देखो भैया महमूद गजनवी का दरबारी कवि कौन था? तो भैया।
हाँ, महमूद गजनवी का दरबारी कवि कौन था? फिरदौसी था दोस्तों, है ना भैया? हाँ, फिरदौसी कौन था? फिरदौसी, अरे शाहनामा लिख डाली है भाई इसने। और सुनो, और गजनवी के बाद और आगे बढ़ेंगे तो अलाउद्दीन का देख लो, अलाउद्दीन खिलजी का दोस्तों। ये अलाउद्दीन खिलजी जो नमूना आदमी था, इसके दरबारी कवि थे कौन? अमीर खुसरो जो है, बड़े अमीर व्यक्ति थे, नाम से अमीर थे अमीर खुसरो। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद और आगे बढ़ेंगे तो क्या कृष्णदेवराय नहीं याद है आपको? अरे याद करो ताल ठोक के, कृष्णदेवराय किसके दरबारी कवि थे? तेनाली, अरे नहीं मतलब कृष्णदेवराय के दरबारी कवि, है ना, मजाक हो गया भाई। कृष्णदेवराय के दरबारी कवि कौन थे? तेनाली रामा। तेनाली रामा नहीं याद है? अरे अष्ट दिग्गजों में से, अष्ट दिग्गजों में से एक थे। हाँ बिल्कुल भाई मनीष, एकदम सही कहा। अरे भाई एक और है, लक्ष्मण सेन, याद है आपको क्या? लक्ष्मण सेन दोस्तों, लक्ष्मण सेन जो है बंगाल का शासक था और इसके दरबारी कवि कौन थे पता है? जयदेव थे। कौन थे? जयदेव थे। ठीक है भैया, हाँ बिल्कुल, है ना। देख रहे हो विनोद, देख रहा है भैया विनोद, एकदम विनोद सब देख रहा है कि यहाँ वीके का जीके के अंदाज में बवाल चल रहा है, एकदम बवाल काटे पड़े हैं, है ना भैया? हाँ अच्छा अच्छा, हाँ हाँ बिल्कुल भैया शिवराज, मैक्सिमम टॉपिक आपके उससे कवर हो जाएंगे मित्र, बिल्कुल कवर हो जाएंगे। तो भैया ये रहा वीके का जीके अंदाज, तो ले डालो एक बार स्क्रीनशॉट और एकदम छाप डालो दिमाग में, खोपड़िया में छपना चाहिए क्योंकि पेपर में फंसेगा, अब की पेपर बचेगा नहीं, वीके का जीके छोड़ेगा नहीं, इसको दौड़ा दौड़ा तोड़ेगा भैया। क्या बात है, तमिल काल का स्वर्ण युग, बिल्कुल नहीं नहीं तमिल नहीं मित्र, मनीष बाबू आप थोड़ा सा है ना गड़बड़ा गए, कहा तमिल नहीं तेलुगु कहते हैं, तो तेलुगु साहित्य का स्वर्ण काल कहते हैं कृष्ण देवराय के शासनकाल को, क्योंकि इसके दरबार में रहा करते थे कौन? आठ तेलुगु कवियों का समूह, अष्ट अष्ट दिग्गज। ठीक है भैया, हाँ ठीक है, अच्छा अच्छा बिल्कुल भाई रुपेश, बिल्कुल बिल्कुल मित्र। औरंगजेब किसका पुत्र था? अरे औरंगजेब किसका सुपुत्र था? देखो ऐसा है कि डेली क्लास करो, न केवल रात के नौ बजे, सुबह सात बजे भी एकदम सीना ठोक के। ए भैया स्क्रीनशॉट नहीं लिए रहो का भाई, ले डालो जल्दी ले डालो, चले अगले क्वेश्चन पे। ए? हाँ एकदम बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं अब की। हाँ बिल्कुल, अरे अब की पेट में अगर पेट के पेपर में आप में से किसी का अस्सी से कम नंबर सही हुआ, अस्सी क्वेश्चन से कम सही हुआ ना, तो समझ लो कि वीके का जीके फेंक के मारेंगे, समझ लो, याद रखना कि वीके का जीके फेंक के लगेगा चट से गाल पे, समझ में आया? अस्सी प्लस रहना चाहिए, एक और नंबर अगर इससे कम हुआ तो वीके का जीके चलेगा ताबड़तोड़, है ना। <laughs> मतलब नहीं समझो, मतलब ये कि फिर अगली बार पचासी प्लस का टारगेट। और सुनो, अस्सी प्लस ले आना इतना कठिन नहीं है, बहुत आसान है, बस पढ़ो शिद्दत से, मन लगा के झोंक दो, जान लगा दो। वो औरंगजेब, अरे यार यह कोनो क्वेश्चन है, हटाओ इसको। लेकिन पूछा काहे है पता है? अरे नालायक बेटा, अने इसने शाहजहां को आप देखेंगे तो लगभग लगभग सोलह सौ सत्तावन से छाछठ तक आगरा के शाह बुर्ज में कैद रखा था। आगरा के शाह बुर्ज में कैद रखा था। जी हाँ दोस्तों, तो आगरा के शाह बुर्ज में इसको कैद रखा। बताओ ऐसा कौन करता है भैया, अपने बाप को नहीं छोड़ा, शाह बुर्ज में कैद कर दिया। फिलहाल शाह बुर्ज क्या था तो याद रखेंगे भाई साहब, गजब का गजब का टोपा आदमी था भैया शाहजहां भी। इसने क्या किया, पहले ताजमहल बनवाया बढ़िया सा, ठीक है, और वो जो ताजमहल बनवाया अपनी बीवी की याद में, उसी ताजमहल के जस्ट सामने अपना महल बनवाया, और उसी महल को क्या कहा जाता है, उसी महल को कहा गया शाह बुर्ज, ठीक है। तो शाहजहां का है ना, शाहजहां का जो है ना महल था आगरा के ताजमहल के जस्ट सामने, उसी का नाम था शाह बुर्ज। स्वागत है भाई रूपा जी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, इनमें से कौन सा मुगल बादशाह शराब को छूता तक नहीं था? <laughs> अरे भाई गजब का गजब का क्वेश्चन आया। ये क्वेश्चन पता है, ये जूनियर असिस्टेंट का क्वेश्चन है। मुझे याद है कि तब मैं ऑफलाइन पढ़ाया करता था जब ये क्वेश्चन आया था कि कौन सा मुगल शासक शराब को छूता तक नहीं था, और जिस दिन हमने पढ़ाया था उसके दो दिन बाद पेपर था और पेपर में आ गया था, तो बच्चे बड़े खुश हुए थे। अच्छा जो बच्चे है ना, कुछ बच्चों ने क्या किया पता है, कुछ बच्चे कहे कि सर शराब को छूने की क्या जरूरत है, सीधा मुंह लगा देता रहा होगा। हमने कहा देखो बकवास न करो, आंसर लगा के आओ औरंगजेब, ठीक है। अच्छा दोस्तों औरंगजेब आप देखेंगे तो इसको शाही दरवेश कहा जाता है। जी हाँ, शाही दरवेश कहा जाता है। और इसने अपने शासन का आधार क्या बनाया, इसने शासन का आधार कुरान को बनाया, ठीक है। इसने शासन का आधार कुरान को बनाया। बड़ा ही कट्टर टाइप का शासक था। कुछ मामलों में इसकी कट्टरता सामने आती है, जैसे कहा जाता है, यही क्वेश्चन यूपी ट्रिपल एस ने एक क्वेश्चन पूछा था, क्या पूछा था कि कौन सा एक शासक था जो भारत को दार उल हर्ब, जी हां दोस्तों, कौन भारत को दार उल हर्ब की जगह दार उल इस्लाम बनाना चाहता था? तो याद रखेंगे कि ये जो औरंगजेब है ये भारत को दार उल हर्ब की जगह दार उल इस्लाम बनाना चाहता था, है ना भैया। अन्य आलोक बाबू पढ़ना चाहिए, इतिहास सबका पढ़ो, याद सबका रखो। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो आलोचना करते हो उनकी भी बातें याद रखो, आपकी जो प्रशंसा करते हो उनकी भी बातें याद रखो, सबकी बातें याद रखनी चाहिए, क्योंकि जो हमारी प्रशंसा करते हैं वो हमारे हौसले को बढ़ाते हैं, और जो हमारी आलोचना करते हैं वो हमारे हमारे हौसले को दुगना करते हैं, वो हमारे हौसले को दुगना करते हैं, वो एक्चुअली में हमें किक देते हैं अंदर से कि लड़ो, पढ़ो, कुछ करो, जीवन में फाड़ के रख देना है, अपने भविष्य को उज्जवल बनाना है।
एकदम विरोधियों का मुंह एकदम फेविक्विक से चिपका देना है। किससे? फेविक्विक से चिपका देना है। जी हाँ बिल्कुल। तो भैया उगते हुए सूरज को सब सलाम ठोकते हैं, तो भैया बनो उगता हुआ सूरज, सूरज सा चमको। अगर हीरे सा चमकना है तो सूरज की तरह चमकना मतलब तपना भी पड़ेगा। और याद रहे दोस्तों कि संघर्षों की रात, संघर्षों की रात जितनी अंधेरी होगी, सफलता का सूरज उतना ही तेज चमकेगा। तो अपने आप को तपाओ, तपाओ, मेहनत करो। तो औरंगजेब का याद रखना, दारुल हर्ब की जगह दारुल इस्लाम बनाना चाहता था। ठीक है भैया, हाँ भाई। तो प्रारंभ में अकबर का संरक्षक कौन था? अरे क्या बात है, अकबर को संरक्षण की जरूरत, क्या बात है। पहली बात तो यह है कि अकबर की सबसे मजेदार बात क्या लगी हमको, अकबर की सबसे मजेदार बात यह लगी कि ये जो थम्स हैं ये एकदम थम्स अप था, मतलब क्या, अंगूठा छाप, अनपढ़ शासक, भाई क्या बताएं। लेकिन अनपढ़ होते हुए भी इसने इतना बड़ा काम किया। अच्छा एक बात बताओ, है ना भैया, अरे भैया शिवराज बाबू अब क्या बताएं, देखो जरा ध्यान दो, क्या कोई बताएगा कि कौन सा मुगल शासक आप बताएंगे कि प्रबुद्ध निरंकुश था? कौन बताएगा भैया? जो इस क्वेश्चन का आंसर दे दे, मतलब मान लेंगे हम कि भैया 21 दूना बयालीस तोपों की सलामी मिलनी चाहिए। अच्छा, जिनको जानना है कि कब कब क्लास चलती है तो ये पूरा टाइम टेबल यहां दिया है, ठीक है, यहां पूरा टाइम टेबल दिया है, ठीक है। टाइम टेबल में आप देखें तो सुबह सात बजे मेरी क्लास डेली होती है, ठीक है, करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस की, तो सुबह सात बजे मैं डेली पढ़ाता हूं, ठीक है भैया। इसके बाद आप देखो तो मैं अगर आप मेरी क्लास जानना चाहते हैं तो सुबह सात बजे डेली होती है। इसके बाद देखो दस से बारह होता है महाकल्याण का महातांडव, जिसमें मैं मंडे को पढ़ाता हूं, ट्यूसडे को पढ़ाता हूं और वेडनेसडे को पढ़ाता हूं, ठीक है भैया। इसके बाद ये जो नौ बजे वाली क्लास अभी आप आनंद ले रहे हैं, इसमें मैं वैसे तो अभी जो है टाइम टेबल में है ना यहां पर हूं, यहां पर हूं और यहां पर हूं, लेकिन अगले वीक से मैं लगातार आ जाऊंगा, ठीक है, लगातार आने का प्रयास करूंगा कि नौ बजे तीन दिन लगातार आ जाऊं, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे में। लेकिन आप एक ये वाली क्लास कंटिन्यू सुबह सात बजे डेली देखा करिए। वादा रहा कि सुबह सात बजे वाली क्लास से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके पेपर में छपेंगे। जी हाँ, फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा ताल ठोक कर, कौन देगा भैया? किसने बताया प्रबुद्ध निरंकुश किसे कहोगे, किसे कहोगे? देखा जरूर होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। हाँ भाई, अकबर का जन्म पंद्रह सौ बयालीस में हुआ था और रोचक बात यह है कि मृत्यु भी पंद्रह अक्टूबर। अरे बाप रे, <laughs> गजब भैया मनीष बाबू, इतनी रोचक जानकारी निकाल रहा है, वाकई एकदम। ये ऐसे होते हैं, है ना, धरती का सीना फाड़ के पैदा होते हैं सूरवीर। अब खाना भी बनाना है, अच्छा खाना भी बनाना है, अच्छा अच्छा, क्या बताएं दोस्त, हैं। चलो, अरे प्रबुद्ध निरंकुश पूछ रहे हैं, इसका आंसर तो चलो ठीक है, तो बैरम खां का संरक्षक चलो वो तो ठीक है, लेकिन ये बताओ पहले, है ना भैया, ये बताओ पहले, बाकी सब बाद में। हाँ बाकी ये ठीक है, इसका आंसर तो बैरम खां है, ठीक है। ये कौन बताएगा? नहीं पता, हम बता दें, देखो देखो भैया प्रबुद्ध निरंकुश, शिवराज बाबू कॉल कर लेना हेल्पलाइन नंबर पे, कल दोपहर हम दो बजे के आसपास। देखो प्रबुद्ध निरंकुश की बात करें दोस्तों, प्रबुद्ध निरंकुश की बात करें, इसका आंसर होगा अकबर। क्या आप में से किसी ने सोचा था कि अकबर आंसर होगा? किसी ने नहीं सोचा था ना। ये क्वेश्चन है भैया, ये आंसर है, ठीक है भैया। हाँ भाई शिखा जी बिल्कुल, है ना, बिल्कुल बिल्कुल सब <laughs> हमने भी बहुत बार, है ना, हमने भी जीवन में बहुत साल खाना बनाया है खुद से, तो मैं समझ सकता हूँ, ठीक है, है ना, एकदम भाई। हालांकि हमको ज्यादा कुछ बनाने आता नहीं ढंग का <laughs> लेकिन ठीक है, काम चल जाएगा, ठीक है, खुश कर लेंगे थोड़ा बहुत, है ना, अरे गृह मंत्रालय को। प्रबुद्ध निरंकुश दोस्तों अकबर। अब आप सोचेंगे कि अकबर कैसे प्रबुद्ध निरंकुश हुआ। हाँ अच्छा भैया मनीष बाबू, ठीक है, तो भैया प्रबुद्ध निरंकुश कैसे हुआ भैया? अच्छा भैया सच का सामना, क्या बात है। तो भैया प्रबुद्ध निरंकुश शासक अकबर इसलिए हुआ क्योंकि आप देखो अकबर ने क्या किया भाई, एक बात बताओ, अकबर ने राजपूतों का इस्तेमाल किया कि नहीं किया? राजपूतों का बहुत इस्तेमाल किया, राजपूतों का इस्तेमाल राजपूतों के खिलाफ किया। अब ये बताओ अकबर जो है लेकर आया का दीन इलाही लेकर आया। अब भैया ये जो दीन इलाही लेकर आया है अकबर, है ना, बदायूनी का अगर आप देखेंगे तो जो अब्दुल कादिर बदायूनी है वो कहते हैं कि ये जो दीन इलाही है ये अकबर के साम्राज्यवादी जामे का पोषक था। तो दरअसल में प्रबुद्ध निरंकुश उसे कहते हैं जो इस सिद्धांत पर विश्वास करता है कि सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे। तो अकबर वही तो करता था, सांप भी मार देता था, लाठी भी नहीं टूटती थी, है ना। आप ये प्रयास ना करें कि आपके आसपास घर में कहीं सांप आप निकल आए तो आप पता चले प्रयास करें कि मैं सांप को ऐसे मारूंगा कि लाठी भी ना टूटे। ये मुहावरा है, ठीक है, सांप को मारोगे तो लाठी टूटेगी, ठीक है, ये मुहावरा है। तो कहने का मतलब अकबर चुपके से अपना काम निकाल लेता था। आप एक एग्जाम्पल में बताऊं भाई, एक बात बताओ कि 1576 में जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ, 1576 के हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर ने आखिर जानबूझकर सेनापति मान सिंह को बनाया था कि नहीं? एक राजपूत को मान सिंह को सेनापति बनाया कि नहीं बनाया? छत्रपति वो महाराणा प्रताप के खिलाफ इस जानबूझकर बनाया, क्योंकि वो जानता था कि अगर राजपूत सेनापति होगा मुगल सेना का तो भैया महाराणा प्रताप के खिलाफ कई सारे राजपूत हमारी मुगल सेना के साथ खड़े नजर आएंगे। लेकिन वो मान सिंह के ऊपर पूरा विश्वास नहीं करता था, इसीलिए मान सिंह के साथ साथ एक असिस्टेंट कमांडर इन चीफ भेज दिया, क्या सहायक सेना नायक भेज दिया, और उसका नाम क्या था? आसफ खां। तो हल्दी घाटी के युद्ध में दुई दुई सेनापति हो गए, एक आसफ खां टोपा और दूसरा मान सिंह, है ना, टोपा, दो के दोनों टोपा ही तो थे, है ना। ये क्या तरीका है भाई, ठीक है। हाँ तो वही चीज है कि क्या ही बताएं, यही इसी को कहते हैं प्रबुद्ध निरंकुश, और क्या है, ठीक है भैया। हाँ <laughs> लोहे की लाठी से सांप मारूंगा, हाँ ये बात सही है, लोहे की लाठी से सांप मारो तो भैया लाठी भी बची रहेगी और सांप भी निपट जाएगा, है ना भैया। अच्छा भाई गुंजन जी स्वागत है, स्वागत है, मोस्ट welcome, बने रहिए।
निम्नलिखित में से किन सम्राटों के शासनकाल में भारत का पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ? क्या बात है, ताल ठोक कर। रुपया तो ठीक है, रूपक जानते हो? रूपक ना जानते हो, रुपयका जानते हो का? रुपयका तो जानते न होगे। तो रुपयका दोस्तों ये कब चलाया गया था? ये चला करता था गुप्त काल में, ठीक है दोस्तों, तो गुप्त काल में था और इसका आंसर शेरशाह सूरी, ठीक है भैया। हाँ, चांदी का था, रुपया भी रूपक भी, ठीक है भैया। <laughs> अरे टोपा का उल्टा पाटो है। इनमें से किसने भूमि मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ कराई? तो भूमि मापांकन की व्यवस्था भाई बहादुर शाह, शेर शाह, शाहजहां, आपको क्या लगता है इनमें से किसने कराई होगी भाई, है ना? इनमें से किसने कराई होगी? तो एकदम आप देखेंगे तो राइट आंसर हर हाल में शेरशाह सूरी होना चाहिए। क्यों? और एक बात और बताएं कि भैया शेरशाह सूरी ने रैयतवाड़ी व्यवस्था शुरू कराई थी ना। जी हाँ, शेरशाह सूरी, भारत के इतिहास में शेरशाह सूरी को उसके द्वारा किए गए प्रशासनिक सुधारों के लिए याद किया जाता है। किसके लिए याद किया जाता है? प्रशासनिक सुधारों के लिए याद किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जी हाँ, और एक बात बताएं भाई साहब, अकबर को किस लिए याद किया जाता है? अकबर को सामाजिक सुधारों के लिए याद किया जाता है। ये कुछ नए क्वेश्चन ले लो, है ना, जो कि आएंगे तो केवल आप ही कर पाओगे, दूसरा नहीं। प्रशासनिक सुधारों के लिए शेरशाह सूरी को और सामाजिक सुधारों के लिए अकबर को और आर्थिक सुधारों के लिए किसको याद किया जाता है? आर्थिक सुधारों के लिए किसको याद किया जाता है? तो आर्थिक सुधारों के लिए भारत के इतिहास में अलाउद्दीन खिलजी को याद किया जाता है। किसको याद किया जाता है? अलाउद्दीन खिलजी को याद किया जाता है। अच्छा, दरबारी अनुशासन लागू करने के लिए किसे लागू किया, याद किया जाता है? तो दरबारी अनुशासन के लिए याद किया जाता है किसको? बलबन को। किसको? बलबन को भैया, समझ पा रहे हैं? तो एक बलबन याद कर लो, एक प्रशासनिक सुधारों के लिए शेरशाह सूरी याद कर लो, ठीक है भैया, और एक ये याद कर लो, ठीक है, और ये भी याद कर लो, एकदम शानदार, ठीक है, एकदम बोलो बांके बिहारी लाल की जय। चलो, इनमें से कौन मुगल सम्राट अनपढ़ था? ओ भाई ओ <laughs> आंसर दो, अकबर, ठीक है। चलो हाँ, अच्छा और एक बात बताएं, अनपढ़ तो ठीक है, लेकिन अगर आपसे कहा जाए, ठीक है भैया, हाँ अरे हमारी याद में राष्ट्रपति भवन बनवाओगे <laughs> कहा है भाई? <laughs> चलो जरा ध्यान दो। तो भैया अगर हम कहें सर्वाधिक पढ़ा लिखा तब क्या बताओगे? तो अनपढ़ तो ठीक है, सर्वाधिक पढ़ा लिखा भी तो बताओ। सर्वाधिक पढ़ा लिखा पूछे तो क्या बताओगे? तो सर्वाधिक पढ़ा लिखा पूछे दोस्तों तो हम क्या आंसर मानना मोहम्मद बिन तुगलक, और मोहम्मद बिन तुगलक ऑप्शन में ना हो तो आंसर क्या होगा? शेरशाह सूरी। अरे शेरशाह सूरी का समझ में आता है, भाई पागल आदमी को <laughs> है ना भाई, क्या बताएं। मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत पहले साबित कर दिया था कि पढ़े लिखे होना अच्छे व्यक्ति की निशानी नहीं है। केवल पढ़ लिख लेने से कोई व्यक्ति अच्छा नहीं हो जाता, नैतिक ज्ञान भी बहुत जरूरी है। हाँ भाई गुंजन जी स्वागत है, बने रहिए, पूरा टाइम टेबल इसमें लास्ट में दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग क्लास को करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। हाँ भाई, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अंतोगत्वा मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप सिंह के पुत्र राणा अमर सिंह के साथ समझौता कर लिया? तो भैया जब तक महाराणा प्रताप जीवित रहे झुकने नहीं दिया अपना सिर, लेकिन जहांगीर के समय ने इसके इनके बेटे ने, ठीक है, कर लिया समझौता बस, ठीक है भैया। हाँ चलिए आगे बढ़ा जाए। ये भैया आज का अंतिम सवाल, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर बताइए भाई। हाँ प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। बताओ भैया कहाँ पर स्थित है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, भगवान शिव का है भाई, भगवान शिव का है, एकदम सही सोच रहे हैं। हम्पी में है, हम्पी में। और हम्पी दोस्तों क्वेश्चन आता है ना, हम्पी कहाँ स्थित है? हाँ हाँ बिल्कुल भाई रुपेश, तो हम्पी दोस्तों कर्नाटका में स्थित है। कहां पर स्थित है बबुआ? कर्नाटका में स्थित है। और बताएं भाई, एक क्वेश्चन आता है, कहा विजयनगर साम्राज्य के खंडहर कहां मिलते हैं? विजयनगर के खंडहर, विजयनगर के खंडहर आज भी कहां मिलते हैं? तो विजयनगर के खंडहर आज भी मिलते हैं हम्पी में। ताल ठोक कर याद रखना कौन सी नदी के किनारे है? तुंगभद्रा नदी के किनारे है। तुंगभद्रा नदी के किनारे कहाँ स्थित है? तुंगभद्रा नदी के किनारे आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती भी स्थित है। अमरावती जो कि तुंगभद्रा नदी के किनारे है, आंध्र प्रदेश की राजधानी है। ठीक है भैया, एकदम शानदार क्वेश्चन है। और ये रहा टाइम टेबल, पूरा का पूरा टाइम टेबल याद रखना शानदार तरीके से, और इसी के अकॉर्डिंग क्लास में आना। ठीक है भैया, हाँ बिल्कुल, हाँ भाई विशाल जी <laughs> तिवारी जी एकदम बिल्कुल, अरे लग रहे हैं, सब लग रहे हैं। अब ये टाइम टेबल आपके सामने है, इसकी स्क्रीनशॉट रख लो और एक एक करके आते रहें। बिल्कुल भाई मनीष, ठीक है, क्या बात है। तो भैया आशा करते हैं कि आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और भाई लाइक वाइक ना किया हो तो दबा के लाइक करो, ठीक है, और दोस्तों के बीच जरा शेयर वेयर कर दिया करो, ठीक। मिलते हैं फिर बहुत जल्द, सुबह सात बजे वाली क्लास में आना मत भूलना, कल से ही एकदम शुरू कर लो। जो लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं सुबह सात बजे क्लास में, कल से ही जुड़े हैं, ठीक है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी के प्यार स्नेह समर्थन के लिए। मिलते हैं बहुत जल्द, आपकी खिदमत में हमेशा रहेंगे हाजिर। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, गुड नाइट, शुभ रात्रि।